विराट कोहली ने टीम इंडिया में सेट किया फिटने स्ट्रेंड, सालों से नहीं चप्खी फेवरेट डिश टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली अपना तीसवां बर्थडे सेलिबरेट करने जा रहे हैं। अपने 10 साल के अंतराष्ट्रे करियर में कोहली ने कई बड़े की रतिमान और उपलब्धियां अपने नाम की हैं। इतने लंबे समय तक बिना किसी बड़ी इज़ी के नेरंतर इंट पॉम रहना कप्तान कोहली के अनुशासन को दर्शाता है जो न सिर्फ उनके वर्काउट बल्कि डाइट प्लान में भी दिखाई पड़ता है। कोहली जिम में वर्काउट को लेकर काफी सजग रहते हैं। उन्हें देखने के बाद टीम के बाकी खिलाडी भी जिम में पसीना बहाने उतराये हैं। विराट कोहली अपने वर्काउट को लेकर जितने एक टेव हैं। उतने ही डाइट को लेकर भी। कोहली के डाइट प्लान में मसालेदार और जायकेदार खाने का दूर दूर तक नाम नहीं है कोहली एक पंजाबी परिवार से तालुक रखते हैं और बटर चिकन के साथ बटर रोटी उनकी फेवरिट डिश है जो उन्होंने कई सालों से नहीं चकी है कोहली को जापानी डिश भी काफी पसंद है लेकिन वर्काउट और डाइट प्लाइंग की वजह से वेह इससे भी काफी दूर रहते हैं जिम में वर्काउट की बात करें तो कोहली को स्काउट्स और डेडली फित लगाना काफी पसंद है कोहली के मैदान पर हमेशा एक टेव बने रहने के पीछे उनके वर्काउट का बड़ा रोल है कोहली अपने six-pack के बसको लेकर भी काफी गमभी रहते हैं इन्हें बनाय रखने के लिए कोहली ओईली फूर्ट से भी दूर रहते हैं कोहली अपने ब्रेक फास्ट में चार अंडे, पालक, ब्लाक पेपर और पनीर, उबला हुआ चेकन के साथ तरबूज और पपीता लेते हैं इसके आलावा लांच में कोहली ग्रिल चेकन के साथ ग्रीन वेंज, पालक और उबले हुए आलू खाते हैं वहीं डिनर में कोहली की प्लेट काफी छोटी होती है जिसमें बॉयले अग्रिल सीफूड होता है